Very good afternoon guys, Berlin this side. Welcome back to another learning video from TradeLikeBerlin. यार आज मंडे मार्केट कंप्लीट हुआ। Tuesday market that is FINNIFTY expiry के लिए क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स होंगे BANKNIFTY और Nifty के लिए वो डिस्कस करने वाले हैं। मेरी क्या एक्सपेक्टेशंस है मार्केट से, मैं सिंपली वो बताने वाला हूँ। Let's begin with the video guys. पहले आप एक बार डिस्कस कर लेते हैं यार कि जो आपको मंडे मार्केट के लिए लेवल्स दिए थे क्या वो आपके काम आए, ठीक है। ये सेम लेवल्स chart पे ड्रॉन है, ठीक है। अब यहाँ पे देखने वाली क्या बात है, मार्केट ने शो क्या किया। फर्स्ट 15 मिनट कैंडल को देखोगे तो एक रिजेक्शन शो कर रहा था, कहाँ पे, क्लोजिंग में। क्लोजिंग में रिजेक्शन शो किया, that means we have to look for the upside. Okay, now अगर आपने क्लोजिंग जो फर्स्ट मिनट का कैंड फर्स्ट 15 मिनट का कैंडल है उस हिसाब से भी अगर आपने एंट्री बनाई होती तो लगभग अगर आप होल्ड करते तो आपको लगभग लगभग 130 पॉइंट मिल जाते, इतने तो चाहिए ही नहीं थे। We just needed how much points, thirty forty points enough है। ओके, अगर 30 पॉइंट्स भी ट्रिक कर रहे हो तो बहुत बढ़िया है। Okay, we have to go with the consistency. Now guys the point is market कहाँ पे आके अटका है। मार्केट आके अटक गया है कहाँ पर, जो 0.5% रिट्रेसमेंट एरिया है इस टॉप और इस बॉटम का। ओके, एंड जो ये टीएल है वहां पे आके मार्केट अटक गया है। ये हो गई बात Nifty की। जो रेंज है अभी रेंज सेम ही रहना Nifty में। आज का जो लो है उसको बस अपग्रेड करेंगे अपन। जो ये लो है ये यहाँ पे आ जाएगा, जो ये क्लोजिंग है ये यहाँ पे चले जाएगी, बस that's it. इसके इससे ज़्यादा कुछ करना नहीं है। मार्केट अगर कल इसके ऊपर जाता है, इसके ऊपर खुलता है, मान के चलिए मार्केट यहाँ पे खुला, ठीक है, इसके नीचे 15 मिनट की कैंडल फॉर्म होती है तो we have to look for the down side. But अगर मार्केट फ्लैट खुलता है या इसके नीचे खुलता है, अगर मार्केट 15 मिनट की कैंडल क्लोजिंग देता है इसके ऊपर, तो we have to look for the upside, that's it. Okay, आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, देन अपन आगे कंटिन्यू करते हैं। 1 2 3 4 5, I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। Now the thing is we have to discuss about the Nifty bank. Nifty bank ने भी क्या किया, थोड़ा बहुत अपसाइड शो किया। ओके, कहाँ से भाई रिजेक्शन लेकर के, क्लोजिंग से रिजेक्शन लेकर के, क्लोजिंग से रिजेक्शन लेने के बाद कितने पॉइंट का अपमूव देखने को मिला, लगभग लगभग क्लोजिंग से 230 पॉइंट का अपमूव देखने को मिला। अगर आपने 50 पॉइंट भी कोई स्ट्राइक में ट्रिक किए होंगे तो इनफ है। Okay, now the point is closing को अपने को कहाँ पे अपग्रेड कर लेना है, क्लोजिंग को अपग्रेड कर लेना है कुछ यहाँ पे, जो आज का लो है वो अपग्रेड कर लेना है कुछ यहाँ पर, लगभग आप यहाँ भी रख सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है। ओके, मेरे हिसाब से मैंने जहाँ पे रखा था वहाँ पे कर लो आप। नाउ द पॉइंट इज अब इसके ऊपर एग्रेसिव सीई, इसके नीचे एग्रेसिव पी, ये दो लेवल्स को ध्यान पे रखना, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है, ठीक है। क्लोजिंग का तो गेम जानते ही हो कैसे we have to play with the closing. Rejection मिल रहा है तो we have to look for the upside, अगर ब्रेकडाउन मिल रहा है या ब्रेकआउट मिलता है we have to look for the downside. Okay, now the point is C N X Nifty finance. मैं वीडियो को काफ़ी जल्दी खत्म करना चाहता हूँ, क्यों? क्योंकि आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि मार्केट में लेवल्स अपने बदले नहीं है, लेवल सेम ही है। Okay, so I am not changing the levels, I am just explaining the major points, ठीक है। Nifty फाइनेंस में एक लेवल्स कुछ ऐसा होगा जो कि होगा क्लोजिंग, ठीक है। जो दूसरा लेवल है वो है जो लो है, कहाँ का, आज का। This will be the second level and the third level जो कि होगा फिबोनाची का अप एंड ये रहा डाउन एंड ये रहा आपका level. So this is it guys, close it and just इनका एक मार्क, एक स्क्रीनशॉट ले लो आप। इसके ऊपर शॉर्ट कवरिंग आएगा, अपसाइड देखना है, इसके नीचे डाउन ट्रेंड जो कंटिन्यू होगा वो होगा। ओके, स्विंग लो टूटेगा तो पैनिक बनेगा। ओके, इसके नीचे we have to look for the down side and closing पे जानते हो how we have to play. Just simply market इनके बीच में अभी रेंज करेगा मेरे हिसाब से, ठीक है। इनके बीच में रेंज करने तो कोई दिक्कत नहीं है, ब्रेकआउट हो ब्रेकडाउन हो, सिंपली सी ई पी बाय करना है एंड वेट करना है, बैठना है, ठीक है। ये दोनों जब जोन टूटेंगे ना, ये जोन या ये जोन टूटेगा तो एटलीस्ट FINNIFTY में कम से कम ट्राई करना चालीस पॉइंट ट्रिक करने का, तीस से चालीस पॉइंट अगर FINNIFTY में ट्रिक कर लोगे तो इनफ है, ठीक है। So that's it for now guys, see you tomorrow, bye bye, take care. Telegram पे अपडेट्स देता रहता हूँ तो वो चेकआउट कर लेना, तो आपको ज़्यादा बेनिफिट हो जाएगा, मतलब लाइक समझने में ज़्यादा बेटर होगा। ओके, एक और स्टॉक है टाटा केमिकल, मैं आप लोगों को, अ, जो लास्ट ट्रेड बताया हूँ टाटा केमिकल्स में उसको एक बार एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, मैं एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ। Okay, now guys just look at this consolidation. मैं वन आवर टाइम फ्रेम में आपको लेकर जा रहा हूँ एंड ये कंसोलिडेशन को देखो, ये कंसोलिडेशन को देखो, ये कितने दिन का कंसोलिडेशन है, ये है 185 डेज का कंसोलिडेशन। एंड यहाँ पे क्या दिख रहा है, एक ब्रेकआउट दिखा अपने को, वॉल्यूम देखो यहाँ पे वॉल्यूम अच्छा खासा है, ठीक है, breakout with volume. Now the thing is, बस एक ये फेक ब्रेकआउट ना हो, ट्रैप ना कर रहे हो मैनिपुलेटर्स, तो ज़्यादा अच्छा है, अच्छा खासा पैसा बन जाएगा अगर ये रियल ब्रेकआउट होगा तो। मेरे हिसाब से इस स्टॉक में कम से कम बीस या तीस परसेंट का अपसाइड अपने को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आने वाले टाइम पे, that means in this month only. Okay, अगर ये अच्छा खासा एक, अ, बोल सकते हैं, अगर एक पावरफुल और, अ, फेक ब्रेकआउट नहीं है ना, तो एक अपसाइड देखने को मिलेगा। मैं आपको वन डे टाइम फ्रेम पर, अगर मैं आपको मंथली टाइम फ्रेम शो करूं, ठीक है, अगर मैं आप लोगों को मंथली टाइम फ्रेम शो करूं तो यहाँ पे देखो ये कितने मंथ का जो ब्रेकआउट है वो दिया है। इस लेवल को देखो, ये कितने मंथ का, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, समझ लो पांच मंथ का जो ब्रेकआउट है वो हुआ है। So there are higher probabilities that the stock can even achieve the all time high. Okay, so as per me अच्छा खासा एंट्री बना है। जो इक्विटी में बाई किए उनके लिए तो बहुत बढ़िया है। मैं आपको अभी एक चीज़ बता रहा हूँ, ध्यान से समझ लेना। अगर ये स्टॉक इसके ऊपर क्लोज हो गया ना इस मंथ, तो नेक्स्ट मंथ में कुछ एक ऐसी टाइप से, सॉरी ये ज़्यादा ख़राब हो गई, मेरी ड्राइंग ख़राब है, ठीक है, नेक्स्ट मंथ में जो कैंडल बनेगा ना वो ही बनेगा ये कैंडल। अभी से मार्क कर लेना, ठीक है, अभी से मार्क कर लेना, मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। टाटा केमिकल्स अभी जो भी रेट पे चल रहा है वन जीरो फाइव नाइन पे क्लोज हुआ है, ठीक है। ये मंथ में कहाँ क्लोजिंग देता है, अगर ये मंथ में ये क्लोजिंग रहती है आपकी वन ज़ीरो थ्री टू के अबव, तो टाटा केमिकल्स नेक्स्ट मंथ में हायर प्रोबेबिलिटीज है कि बारह सौ रुपये अचीव कर लेगा। ओके, देखते हैं क्या होता है। एज पर मी मेरी तो यही एक्सपेक्टेशंस है यार। ओके, एंड uh, मैं प्राइस को रीड करता हूँ, उससे ज़्यादा कुछ नहीं करता हूँ, ठीक है। सो देखते हैं बाकी क्या होता है, जो भी रहता है अपडेट करता हूँ। Now the thing is we have to wait wait and wait. तब तक के लिए bye bye guys, take care and just want to say together we have to go a long way. Stick with TradeLikeBerlin. Bye guys, take care.